हेलो डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि थंबनेल के माध्यम से मैंने आपको पहले सूचित किया था कि मैं शाम के 9 बजे आज लाइव आकर आपके सामने कुछ announcement करूंगा जो कि आप लोगों की आगामी परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन मैं देख पा रहा हूं कि नेट की किसी डिस्कनेक्टिविटी की वजह से हो सकता है कि लाइव में कुछ दिक्कत आए, इस वजह से मैं एक वीडियो रिकॉर्ड करके आप लोगों के समक्ष ये इन्फॉर्मेशन दे रहा हूं, तो ध्यान से सुनिएगा। आप सभी लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। अच्छा, आज की बात स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं आप सभी लोगों के समक्ष हाथ जोड़ के इस बात की माफ़ी मांगना चाहता हूं कि मैं मैं पिछले 11 महीने से अपने इस यूट्यूब चैनल पर एक्टिव नहीं रहा और पिछले 2-3 वीडियो मैंने अभी रिसेंट डाले हैं, ठीक है। बस वो केवल इस वजह से कि आप थोड़े से उसमें एक्टिव हो जाओ, क्योंकि मैं आप लोगों के समक्ष लेके आया हूं एक कॉन्क्रीट स्ट्रेटजी जिससे आप लोग 100% लाभान्वित होंगे 2023 और 24 में जो भी बच्चे गवर्नमेंट जॉब के एग्जामिनेशन दे रहे हैं। हम छोटे-छोटे माध्यम से, छोटे-छोटे वीडियो के माध्यम से आपको नहीं पढ़ाने जा रहे, हम आपके सामने एक प्रॉपर स्ट्रेटजी लेके आए हैं जिससे आप लोगों को निश्चित तौर पर बेहद लाभ होने जा रहा है। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, ये फोटोग्राफ मेरे ऑफिस मुखर्जी नगर का है, ठीक है, और जहां पर मैंने हज़ारों बच्चों को पढ़ाया हुआ है। ये छोटी सी जानकारी इस वजह से मैं दे रहा हूँ कि जैसे बहुत सारे बच्चे, अब मैंने 11 महीने से वीडियो तो <laughs> डाला नहीं, तो बहुत सारे बच्चे एक्टिव नहीं है उस हिसाब से, उस हिसाब से बात को समझते नहीं है। अगर मैं कोई अच्छी चीज़ भी बताऊँ तो उनको लगता है कि नहीं, कुछ चीज़ें में या कोई दूसरा कुछ अच्छा पढ़ाएगा या ऐसा कुछ होगा। तो मैं आप लोगों को इस बात को थोड़ा सा विश्वास दिलाने के लिए मुझे बताना पड़ता है, ठीक है ना। तो हज़ारों बच्चों को जैसे मुखर्जी नगर में हमने पढ़ाया है और उसमें हज़ारों बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, ठीक है, क्योंकि पिछले 10 साल से मैं मुखर्जी नगर में ऑफलाइन कोचिंग पढ़ा रहा था और अब मैं ऑनलाइन में प्रेजेंट हूँ, ठीक है ना। अब बात है कि 2023 की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना। आप चाहे रेलवे का एग्जामिनेशन दे रहे हो, एसएससी टीयर 1 हो, टीयर 2 का एग्जामिनेशन दे रहे हो, सीपीओ का, सीएचएसएल, सीडीएस, एमटीएस, बैंक का, पीसीएस का, एमपी यूपी पुलिस का या किसी भी अदर गवर्नमेंट एग्जामिनेशन का, ठीक है। गणित आप लोगों के लिए बहुत मायने रखती है, ठीक है। गणित के बगैर सिलेक्शन होता भी नहीं है, ठीक है। और मैं गणित का ही अध्यापक हूँ, छोटा सा अध्यापक हूँ, बड़ा नहीं हूँ लेकिन छोटा सा हूँ, लेकिन आपके मतलब का हूँ, ठीक है, ठीक है। तो मैं आप लोगों के लिए एक स्ट्रेटजी लेके आया हूँ और मैं चाहता हूँ कि आपको एक पूरी तरीके से गणित को मैं अच्छी तरह से पढ़ाऊँ, ठीक है। और आपके समक्ष मैं कुछ वीडियोस, मैं छोटे-छोटे वीडियो के माध्यम से पढ़ाना नहीं चाहता और मुझे अच्छा लगता भी नहीं है कि मैं कोई टिप्स और ट्रिक्स बताने जाऊं, ठीक है, ठीक है। वो यूट्यूब का ट्रेंड कभी कुछ कहता है कि नहीं सर ऐसे इस तरह का ट्रेंड चल रहा है, ऐसी वीडियो बना दो, लेकिन मुझे वो सूट नहीं करता और मैं कराऊंगा भी नहीं। मैं आपको प्रॉपर क्लास देने जा रहा हूँ, ठीक है। और सबसे पहली क्लास हम प्रहार करेंगे उस टॉपिक के ऊपर जो कि सबसे ज़्यादा कठिन लगता है बच्चों को, ठीक है।
तो मैंने सबसे कठिन टॉपिक को उठाया जो मुझे लगता है कि अर्थमेटिक वाले बच्चे भी पढ़ना चाहेंगे और एडवांस मैथ बच्चे वाले बच्चे भी इसको पढ़ना चाहेंगे। तो मैंने टॉपिक उठाया है साहब मेंसुरेशन, क्षेत्रमिति, ठीक, और ये सभी एग्जामिनेशन के लिए भी आता है, ठीक है। और क्षेत्रमिति की जो मैं क्लासेस आपको इस यूट्यूब चैनल पर देने जा रहा हूँ, मैं कंटिन्यू आपको, मैं समझता हूँ कि कम से कम दो घंटे की क्लास आपको रोज़ दूँ, समझ रहे हैं ना। तो ये छोटे-छोटे वीडियोस के माध्यम से नहीं, मैं पूरा पढ़ाना चाहता हूँ आपको, और विश्वास रखिए जितना हम पढ़ाएंगे उससे आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाएंगे एग्जामिनेशन में, ठीक है। ज़्यादा बड़ी बात तो मुझे नहीं बोलनी आती और ना मैं करना चाहता हूँ, बस आप देखेंगे चीज़ों को तो निश्चित तौर पर आपको, अ, जब दो तीन टॉपिक इसमें से करेंगे तो अपने आप कॉन्फिडेंट आने लगेगा। अच्छा, पढ़ाएंगे किस तरह से, तो पहले इसका टॉपिक पूरा सीरीज देख लीजिए कि क्या-क्या हम इसमें टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। तो जैसे मेंसुरेशन जो टू डी है वो दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, टू डायमेंशन फिगर और थ्री डायमेंशन फिगर। तो टू डायमेंशन मतलब टू डी, द्विविमीय आकृतियाँ, इसमें वर्ग होता है, आयत होता है, रोम्बस, पैरेललोग्राम मतलब आयत, वर्ग, समचतुर्भुज, समांतर, समलंब, समद्विबाहु, समद्विबाहु, समबाहु, समकोण त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज, पंचभुज, पेंटागन, हेक्सागन, षटभुज, ऑक्टागन, अष्टभुज और आपका वृत्त यानी सर्किल। तो इस तरह से तेरह टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे टू डी के अंतर्गत, ठीक है। और थ्री डी में घन, घनाभ जैसे क्यूब, क्यूबॉइड होता है, सिलेंडर, कोन यानी शंकु, स्फीयर, गोला, प्रिज्म और पिरामिड, ठीक है। ये मेंसुरेशन थ्री डी के अंतर्गत पढ़ेंगे। इस पूरे टॉपिक को मैं एक सीक्वेंस में आप लोगों को पढ़ाने जा रहा हूं इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से, ठीक है। तो खैर हम क्या पढ़ने वाले हैं उसको जरा समझ लीजिए। मेंसुरेशन टू डी मैं पहले स्टार्ट करूंगा, जिसमें स्क्वायर, वर्ग, रेक्टेंगल, आयत, समचतुर्भुज, रोम्बस, समांतर चतुर्भुज, पैरेललोग्राम, ट्रेपेजियम, समलंब चतुर्भुज, इक्विलेटरल ट्रायंगल, समबाहु त्रिभुज, आइसोसेलेस, समद्विबाहु, राइट एंगल ट्रायंगल, समकोण, स्केलन ट्रायंगल, विषमबाहु, विषमबाहु त्रिभुज, पेंटागन, पंचभुज इसको बोलते हैं, हेक्सागन, षटभुज, ऑक्टागन, अष्टभुज बोलते हैं, फिर आता है वृत्त। तो इस तरह से ये तेरह चैप्टर जो हैं मेंसुरेशन टू डी के अंतर्गत आते हैं। और ये, ये सात चैप्टर क्यूब को क्यूबॉइड, घन, घनाभ, सिलेंडर, बेलन, शंकु, कोन, स्फीयर, गोला, प्रिज्म, पिरामिड, ये सात चैप्टर मेंसुरेशन थ्री डी के अंतर्गत आते हैं। हर एग्जामिनेशन, कोई सा भी एग्जामिनेशन हो, इस सेक्शन से सवाल जरूर पूछता है। तो इस सवाल, इस सेक्शन को एक बार आप बेहतर तरीके से मजबूत कीजिए। और जो मैं पढ़ाऊं उस वीडियो को, आप लोगों को काम ये रहेगा कि जिस, जब वो वीडियो आए उसको कंप्लीट देखना है और उसमें बताए गए जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं उनको अपने कॉपी पर नोट करना है। ये आप लोगों का काम रहेगा, ठीक है। मैं आप लोगों को मैं समझता हूँ कि ऐसा सोचा है मैंने कि कम से कम दो घंटे के क्लास आपको डेली दूँ, कम से कम दो घंटे की क्लास। अब कोई टॉपिक किसी दिन डेढ़ घंटे में कंप्लीट हो गया तो अलग बात है, और लेकिन कोई टॉपिक तीन घंटे में भी कंप्लीट होगा, कोई टॉपिक चार घंटे में भी हो सकता है कंप्लीट हो। तो मैं आपको पूरा टॉपिक वाइज एक टॉपिक कंप्लीट करने की कोशिश करूंगा एक दिन में, और आपका काम ये है कि उस पूरे वीडियोस में जो भी कॉन्सेप्ट बताए गए उसको अपने कॉपी पर नोट करेंगे, ठीक है। और इसके साथ साथ अभी मैं आपसे इस बात का प्रॉमिस नहीं करूंगा, लेकिन मैं करूंगा इस बात को, ठीक है। ये मैंने सोच रखा है। क्या है वो बात कि मैंने आपको कोई टॉपिक पढ़ाया, ठीक है, आपने वो टॉपिक पढ़ लिया, मुझे लगा कि एक दिन में बच्चों ने इस टॉपिक को पढ़ लिया होगा, तो मैं उस पर रिलेटेड लाइव आकर कुछ सवाल आप लोगों से आपके सामने समक्ष रखूंगा कि बताओ वो अगर वो आपने कॉन्सेप्ट सीख लिया तो इन सवालों को आप कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग कनेक्टिविटी में रहेंगे, ठीक है। तो इस बात का यकीन मानो कि मैंने बहुत सारा काम मुखर्जी नगर में किया हुआ रहकर ऑफलाइन क्लासेस में भी मुखर्जी नगर दिल्ली से सबसे पहले प्रकाशित होने वाली ये किताबें थी, जो बच्चे यहाँ से पहले पढ़ के जा चुके हैं, आपके भाई या बहन जो भी है मुखर्जी नगर में 2015-16 में रहे होंगे तो उन किताबों से ज़रूर परिचित होंगे, क्योंकि इन किताबों के अलावा सब पहले कुछ मटेरियल होते ही नहीं था। 2012, 13, 14, 15 की बात बता रहा हूँ, ठीक है। 15 के बाद बहुत सारे प्रकाशक आए और अपने किताबों को उन्होंने पब्लिश किया, ठीक है ना, ठीक है। और बात ये हुई कि कोरोना के बाद हमने ये लास्ट वाली किताब निकाली है। मैं हर हर, हर साल इन किताबों को अपडेट करता था, लेकिन लास्ट वाली किताब निकाली तब तक आ गया कोरोना, किताब का प्रमोशन हो नहीं पाया, ऑनलाइन में प्रेजेंट था नहीं, ठीक है। तो अब मैं आपके सामने एक और अच्छा मटेरियल लेके आऊँगा निश्चित तौर पर, जैसे कि इन किताबों को बच्चों ने सराहा है हमेशा, ठीक है, हिंदुस्तान के हर कोने में ये किताबें गई हैं, ठीक है। तो एक बार फिर उसी तरीके से एक नए अपडेशन के साथ इन किताबों को भी मैं लेके आऊँगा, तो उसकी चिंता मत करो, वो आगे मैं करता रहूँगा, ठीक है ना। तो एक यही एक छोटी सी जानकारी थी। हम इसके बाद जब इसको कंप्लीट कर लेंगे क्षेत्रमिति को, तो उसके बाद की स्ट्रेटजी मैं आगे आपको बताऊंगा कि अब मैं क्या पढ़ाने जा रहा हूँ, ठीक है। और अगर आप लोग कुछ और डिमांड करोगे तो मैं साथ साथ कुछ और टॉपिक भी पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो आज की इंफॉर्मेशन केवल इतनी थी। कल से टाइम नोट कीजिए, कल से, कल है भाई साहब तेईस फरवरी, ठीक है ना, और कल से शाम छः बजे आपको मेरा पहला वीडियो मिलने जा रहा है, ठीक है ना। मेंसुरेशन टू डी से मैंने स्टार्ट करूंगा, जैसे कि मैंने आपको बताया जो तेरह टॉपिक हमने दिखाए आपको टू डी के अंतर्गत, मैं आपको वो पहले पढ़ाऊंगा। वीडियो ड्यूरेशन डेफिनेटली लेंदी रहेगी, बड़ी रहेगी, क्योंकि हमको एक टॉपिक कंप्लीट करना होगा एक दिन में, तो कोई ये दस पंद्रह मिनट के कोई ऐसी ट्रिक वाली वीडियोस नहीं है। हालांकि आप इन वीडियोस को देखोगे तो बहुत सारी ट्रिक्स आप खुद ही बना लोगे, ठीक है ना, <laughs> ठीक है। तो वो तो आगे की प्रोसेस है, और मैं एक कॉन्क्रीट, जैसे मैंने बताया कि कॉन्क्रीट स्ट्रेटजी के तहत मैं आप लोगों को पढ़ाना चाहता हूँ, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करें और कल से देखते हैं, और जो भी आपके सुझाव हों, प्रतिक्रियाएं हों, वो ज़रूर दीजिएगा, ठीक है, कि हम और बेहतर कैसे कर सकें, ठीक है। अभी तो मैंने स्टार्टिंग कर दी है, ठीक है, और मेरे इस ये प्रयास, अगर मुझे आपको मेरा ये प्रयास अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिएगा, बाकी बच्चों से भी शेयर कीजिएगा, ज़रूरी है, इससे मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा और मैं भी आपके लिए कुछ और बेहतर सोचूं और आप भी इस स्ट्रेटजी को, इस प्लानिंग को और बेहतर बना पाएँ, तो उसके लिए आप भी सुझाव दीजिए। हम दोनों मिलकर 2023 या 24 में होने वाले एग्जामिनेशन को 100% क्रैक करेंगे और अपनी मंजिल पे ज़रूर पहुंचेंगे। Take care, thank you.